एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि Demon Girl आंजिया लीतियान को लेकर अपने सीक्रेट प्लेस पर आती है, जो कि एक डीमंस का विलेज होता है और उस विलेज की हेड आंजिया होती है। लीतियान अपने आसपास इतने सारे डीमंस को देखकर काफी डिस्गस्टिंग फील करता है। तो आंजिया कहती है कि हम भले ही डीमंस हैं, पर हम सब ना तो ह्यूमंस की तरह ब्रूटल होते हैं और ना ही धोखेबाज, इसलिए तुम्हें हम सबको देखकर डिस्गस्टिंग फील करने से ज्यादा अपने आप को लेकर शर्मिंदा होना चाहिए। उसकी इस बात पर लीतियान उसे कोई जवाब नहीं देता। नेक्स्ट सीन में आंजिया लीतियान को खाना खिलाने लेकर जाती है। लीतियान जब खाना खाने लगता है तो आंजिया उसे बताती है कि जो खाना तुम खा रहे हो वो चोरी का है, क्या इस खाने को खाकर तुम्हें बुरा फील नहीं हो रहा? इस पर लीतियान कहता है कि जो कुछ बुरे काम तुम लोग कर रहे हो, गॉड तुम्हें इसकी पनिशमेंट जरूर देंगे। इस पर आंजिया हंसती है और उसका मजाक उड़ाती है, फिर वहां से चली जाती है। उसके जाने के बाद वहां एक ओल्ड लेडी आती है और लीतियान को रोस्टेड फिश और ड्रिंक देती है। वो उसे बताती है कि ये फिश विलेज के लोग नदी से पकड़कर लाए हैं, उन लोगों का यही ऑक्यूपेशन है। अगर तुम्हें ये गलत लग रहा है तो तुम्हें ये खाना नहीं खाना चाहिए। वो ओल्ड लेडी उसे आंजिया के बारे में भी बताती है कि आंजिया ने उन लोगों को हर मुश्किल घड़ी में साथ दिया है और उसने हमेशा विलेज हेड होने की पूरी जिम्मेदारी निभाई है। उसकी सारी बातें लीतियान ध्यान से सुनता है और उसे अब आंजिया को लेकर कंफ्यूजन हो जाती है कि वो उसे अच्छा समझे या बुरा समझे। नेक्स्ट डे वो आंजिया से कहता है कि वो अब आश्रम वापस जाएगा, वहां पहुंचकर वो मास्टर से माफी मांग लेगा और उसे उम्मीद है कि मास्टर उसे माफ कर देंगे। आंजिया उसे रोकती नहीं बल्कि उसे जाने देती है और सीक्रेटली उसका पीछा करती है। रास्ते में लीतियान देखता है कि कुछ लोग एक गरीब आदमी को मारकर उसके पैसे लूट रहे होते हैं। इस पर लीतियान उनसे कहता है कि तुमने इस आदमी को क्यों मार डाला। वो लोग लीतियान को hermit समझकर उनके मैटर से दूर रहने के लिए और वहां से चुपचाप चले जाने के लिए कहते हैं। इस पर लीतियान को गुस्सा आता है और वो उन सभी को मार डालता है। इधर आंजिया एक होटल में जाकर एक रूम बुक करती है और उस रूम के टेरेस पर जाकर बैठ जाती है। तभी उसे दूर से लीतियान आता दिखाई देता है, जो कि काफी सदमे में था। उसने सभी लुटेरों को तो मार डाला था, पर अब वो खुद को गिल्टी फील कर रहा था। आंजिया उसे अपने पास बुलाती है। इस पर वो तुरंत उसके पास आता है और मेज पर रखी वाइन उठाकर पीने लगता है। फिर वो आंजिया को बताता है कि उसे उसके हाथों से ब्लड की स्मेल आ रही है, जिसे वो साफ करने की काफी कोशिश कर रहा है, पर वो ऐसा नहीं कर पा रहा। वो आंजिया से ये सब कुछ भुलाने में हेल्प मांगता है, तो आंजिया सारी बातें समझकर उसकी हेल्प करने के लिए एग्री हो जाती है और फिर वो दोनों इंटीमेट होते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग आंजिया लीतियान को अपने साथ रहने के लिए मनाती है, तो लीतियान भी एग्री हो जाता है क्योंकि वो भी अब आंजिया को पसंद करने लगा था।
आंजिया उसे लेकर विलेज में वापस आती है। यहाँ पहुंचकर उसकी एक असिस्टेंट उसे बताती है कि आश्रम के लोग उन्हें हर जगह ढूंढ रहे हैं। इस पर आंजिया सभी लोगों को लेकर विलेज की सिक्योरिटी को चेक करने चली जाती है। तो लीथियान ओल्ड लेडी के पास जाता है। ओल्ड लेडी उसके वापस आने की वजह पूछती हैं तो लीथियान उन्हें सारी बातें बता देता है। इतने में वहाँ आश्रम के लोग आकर हमला कर देते हैं। तो लीथियान अपनी मार्शल आर्ट का कमाल दिखाते हुए उनसे फाइट करता है और उन सभी को मार डालता है। पर इस फाइट में वो भी काफी ज्यादा जख्मी होकर बेहोश हो जाता है। यहाँ हमें पास्ट का एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जिससे हमें पता चलता है कि लीथियान हेवन में रहने वाला एक इमॉर्टल पर्सन था, पर एक दिन वो अर्थ पर जाने की जिद करता है। तो हेवन गॉड कहते हैं कि तुम अर्थ पर जाना चाहते हो तो जाओ, पर अर्थ पर जाते ही तुम्हारी सारी पावर्स खत्म हो जाएंगी और तुम एक नॉर्मल इंसान की तरह हो जाओगे। लीथियान इन सारी शर्तों को मानते हुए अर्थ पर आ जाता है। यहाँ आंजिया जो कि हेवन की फेरी होती है वो भी उसका पीछा करती है। तभी रास्ते में लीथियान को दो लुटेरे मिलते हैं जो कि लीथियान को डरा धमका कर उसके पास मौजूद सारे पैसे मांगते हैं। लीथियान कहता है कि मेरे पास इस स्वाड के अलावा कुछ नहीं है। इस पर दोनों लुटेरे उसे स्वाड ही देने के लिए कहते हैं। इस पर लीथियान उनमें से एक को अपनी स्वाड से मार देता है तो दूसरा लुटेरा उसके पीछे आ रही आंजिया को स्वाड पॉइंट पर लेकर लीथियान से अपनी स्वाड को फेंकने के लिए कहता है। इस पर लीथियान अपनी स्वाड फेंककर उस लुटेरे को भी खत्म कर देता है। ये देखकर आंजिया उससे और भी ज्यादा इम्प्रेस होती है और लीथियान से कहती है कि ये जगह बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, प्लीज तुम मुझे भी अपने साथ ले चलो। इस पर लीथियान कुछ नहीं बोलता तो आंजिया उसके पीछे पीछे जाने लगती है। थोड़ी दूर आगे जाकर लीथियान उसे कहता है कि अब इस जगह चोर नहीं आएंगे, इसलिए तुम्हें जहाँ जाना है जा सकती हो। आंजिया कहती है कि अगर मरे हुए चोर दोबारा जिंदा हो जाए तो क्या होगा। ये सुनकर लीथियान हैरान होता है। तो आंजिया अपने मैजिकल पावर से चोरों को दोबारा प्रकट कर देती है। ये देखकर लीथियान समझ जाता है कि जो चोर पहले आए थे वो भी आंजिया का ही किया धरा था। वो आंजिया से पूछता है कि तुम कौन हो। इस पर आंजिया उसे बताती है कि वो हेवन की फेरी है और वो उसके पीछे पीछे हेवन से भाग आई है। लीथियान उसे वापस जाने के लिए कहता है तो आंजिया वापस जाने पर एग्री नहीं होती। तभी दोनों चोर दोबारा उन्हें डराने धमकाने लगते हैं। तो आंजिया लीथियान की स्वाड लेकर उन दोनों का काम तमाम कर देती है। उसके बाद वो लीथियान के साथ सिटी में जाकर खूब मजे करती है। काफी दिन इसी तरह बीतते हैं। अब दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे थे, पर एक दिन पता चलता है कि लीथियान को कोई खतरनाक बीमारी हो गई है और वो वापस अब हेवन नहीं जा सकता। हेवन जाने के लिए उसे दोबारा सौ सालों तक कल्टीवेशन करना होगा ताकि वो दोबारा से इमॉर्टल हो सके।
आंजिया भी लीथियान के बगैर हेवन नहीं जाना चाहती थी, इसीलिए वो भी अपनी इंटरनल एनर्जी का आधा हिस्सा लीथियान को दे देती है ताकि वो जिंदा रहकर कल्टीवेशन कर सके और फिर सौ साल पूरे होने के बाद वो उसके साथ दोबारा हेवन जा सके। वो उसे वादा करती है कि वो उसका सौ सालों तक इंतजार करेगी। इस पर लीथियान उसे वापस आने का वादा करके कुनलून माउंटेन के आश्रम में कल्टीवेशन पावर को गेन करने चला जाता है। यहाँ पहुँचने पर मास्टर जूलियान को पता चल जाता है कि लीथियान के पास किसी फेरी की इंटरनल एनर्जी है। इस पर वो लीथियान का ख्याल रखने के बहाने उसे याददाश्त गायब होने वाली एक मेडिसिन पिलाकर उससे उसकी इंटरनल एनर्जी छीन लेता है और कहता है कि अब मैं इस एनर्जी की हेल्प से इमॉर्टल बन जाऊंगा। इसके बाद सीन प्रेजेंट में शिफ्ट होता है। यहाँ हम देखते हैं कि लीथियान को सारी बातें याद आ चुकी होती हैं और उसकी बॉडी डिसअपियर होकर डीमन फॉर्म में रिक्रिएट होती है। तभी वहाँ आंजी आती है और कहती है कि तुम इस अवतार में काफी अच्छे लग रहे हो। इस पर लीथियान उसे बताता है कि उसे सारी बातें याद आ चुकी हैं। वो उसे ये भी बताता है कि उसने उसे जो एनर्जी दी थी उसे जूलियान ने उसे चुरा लिया था, पर अब वो जूलियान से उसे वापस लेकर आएगा। इसके बाद आंजिया और लीथियान शादी कर लेते हैं। सारे डीमंस उनकी शादी से बहुत खुश होते हैं। वो दोनों अपने रूम में जाकर बातें करने लगते हैं। तभी उन्हें बाहर से कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। वो दोनों दोबारा बाहर आते हैं तो देखते हैं कि वहाँ मौजूद सारे डीमंस मरे पड़े होते हैं। ये देखकर लीथियान समझ जाता है कि ये आश्रम वालों का काम है। वो तुरंत उन्हें ढूंढने निकल पड़ता है। थोड़ी ही दूर पर युनतैक उसे कुछ स्टूडेंट के साथ वहां से वापस जाते हुए दिख जाता है। लीथियान समझ जाता है कि ये सब किया धरा युनतैक का ही है। इस पर वो युनतैक समेत सभी को मार देता है। इधर जूलियांग आंजिया के पास आता है और सभी डीमंस की मौत का जिम्मेदार उसे ठहरा कर उसे हेवनली वेपन मांगता है, जिसे देने से आंजिया इनकार कर देती है। तो वो उस पर अपनी स्वाड से वार करता है। आंजिया भी अपनी पावर का यूज करके उसे हरा देती है। तो आंजिया से माफी मांगने लगता है। आंजिया कहती है कि तुम इतने नीच और गिरे हुए इंसान हो कि मॉर्टल तो क्या इंसान बनने के लायक भी नहीं हो। वो उसकी ओर स्वाड फेंकते हुए कहती है कि ये लो और खुद को खत्म कर लो। इतना कहकर वो जाने के लिए मुड़ती है तो जूलियांग उस स्वाड से आंजिया को स्टैब कर देता है। आंजिया जख्मी हालत में जूलियांग पर वार करती है और फिर जमीन पर गिर जाती है। आंजिया के वार से जूलियांग भी जख्मी हो चुका था। वो आंजिया को मरा हुआ देखकर हंसता है और फिर उसकी बॉडी भी डिसअपियर हो जाती है। थोड़ी देर बाद वहाँ लीथियान आता है तो आंजिया को मरा हुआ देखकर काफी ज्यादा सैड होता है। इसके बाद वो कुछ सोचकर सीधा आश्रम आता है। वहाँ उसे साउजी मिलती है। वो गुस्से में उससे मैजिकल पोशन मांगता है जिससे मरे हुए लोगों को दोबारा जिंदा किया जा सकता है। साउजी उसे वो पोशन देने के लिए एग्री हो जाती है, पर वो उसके सामने ये शर्त रखती है कि वो उसे मैजिकल पोशन तभी देगी जब वो उसके सामने घुटनों के बल बैठकर उस पोशन को गिड़गिड़ाकर उससे मांगेगा। इस पर लीथियान घुटनों के बल बैठकर उसे पोशन मांगता है। ये देखकर साउजी कहती है कि क्या तुम उस Demon Girl से इतना प्यार करते हो कि तुम उसके लिए मेरे सामने घुटनों के बल बैठकर भीख मांग रहे हो।
इतना कहकर वो हंसती हुई अंदर जाती है और मैजिकल पोशन लाकर लीतियान को दे देती है। लीतियान उस पोशन को लाकर आंजिया को पिलाता है, जिससे आंजिया दोबारा से ज़िंदा हो जाती है और वो दोनों अब एक साथ अर्थ पर रहने का ही फैसला करते हैं। इसी के साथ इस वाहियात कहानी का अंत होता है। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? आप दिल खोलकर कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मुझे आप सबके कमेंट्स पढ़ के बहुत अच्छा लगता है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.